आप सभी का स्वागत है MAHENDRAGURU डॉट कॉम में और आज हम चर्चा करने जा रहे हैं S T number zero one I B P S P O pre की। और हमारा सब्जेक्ट आप देख सकते हैं Reasoning. Reasoning जैसे कि हम बात करें एग्जाम में पैंतीस मार्क्स का रोल प्ले करता है और एक स्टूडेंट के पर्सपेक्टिव से बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करेगा, क्योंकि स्टूडेंट Reasoning सेक्शन में ज्यादा से ज्यादा मार्क्स गेन कर सकता है। तो कैसे मार्क्स गेन किए जाएं, कैसे स्ट्रेटजी बनाई जाए, वहां पर कैसे इंप्लीमेंट किया जाए उसको, इसी के लिए MAHENDRAGURU आपके लिए लाया है S T number zero one I B P S P O pre reasoning. और हमारी आज की थीम का नाम है Speed Test हाई फाई। तो यहां पर अपनी थीम से हम बता दें, यहां पर हमने आज आपके लिए टॉप टेन क्वेश्चन ऑप्ट किए हैं जो कि आपके एग्जाम में बहुत ही अच्छा रोल प्ले करने वाले हैं। शायद आपके एग्जाम में मोस्ट ऑफ the time आपको ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, तो इसलिए हमने ऐसा क्वेश्चन ऑप्ट किए हैं। आपको बता दें पहला क्वेश्चन जो है हमारा वो फ्लोर बेस्ड पजल है। आप बहुत ही टाइम से हम डिमांड सुन रहे थे अपने एस्पिरेंट्स की तरफ से कि सर फ्लोर वाला क्वेश्चन लेकर आइए जो हमें सीखने को मिले। तो आज आपकी डिमांड को ध्यान में रखते हुए हम फ्लोर वाला क्वेश्चन आपके सामने डिस्कस करेंगे और सेटिंग विद पजल आपके सामने डिस्कस की जाएगी जो आपकी S T number zero one में लाई गई है। तो चलिए Discussion को शुरू करते हैं। अब Discussion को शुरू करने से पहले हम थोड़े से आपको सजेस्ट कर दें, आज के इस कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट में आप कितनी अच्छे तरीके से तैयारी कर रहे हैं ये तो मैटर करता ही है, साथ ही साथ ये भी मैटर करता है कि आपका जो कॉम्पिटिटर है सर उसकी तैयारी का लेवल, उसका स्टैंडर्ड क्या है। तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि आज के इस कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड में किस तरीके से आप शॉर्टकट लेकर आए, कौन कौन से शॉर्टकट इंप्लीमेंट करके आप एग्जाम में नंबर ला सकते हैं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसीलिए अगर अभी तक आपने हमारा YouTube channel subscribe नहीं किया है तो आप YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद आपको डेली अलर्ट्स मिलेंगे, कोई भी नया वीडियो अपडेट होगा तो उसके बारे में आपको पता लगेगा, या फिर कोई भी एग्जाम अगर आपका आ रहा है तो उसके बारे में भी आपको अपडेट्स मिलती रहेगी। इसका मतलब अगर आप कनेक्ट रहना चाहते हैं कंपटीशन से, कॉम्पिटिटिव लेवल से, तो प्लीज हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए बिना किसी देरी के आपके Discussion को स्टार्ट करते हैं और आपको ट्रिक से अवगत कराते हैं। ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन करते वक्त हर एक छोटे छोटे पहलू को ध्यान रखना है जो भी आपको इस वीडियो आज Discussion में बताया जा रहा है। चलिए Discussion को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पर नजर आ रहा है वहां बोला गया है आठ लोग हैं, उनके नाम आप देख सकते हैं। एक इमारत में नीचे से ऊपर संख्या एक से आठ तक रह रहे हैं। देखिए फ्लोर बेस्ड पजल की अगर हम बात करें तो याद रखिएगा जब भी फ्लोर वाला क्वेश्चन हो उसको बॉटम से टॉप स्टार्ट करते हैं, जिससे कि आपको परेशानी नहीं होगी। तो ये सबसे पहला मेथड जो शॉर्टकट का रोल प्ले करेगा, बॉटम से टॉप स्टार्ट करें। रीजन क्या है, देखिए बेसिक बेसिक कंसेप्ट है ये कि जब भी फ्लोर में आप एंटर करते हैं तो पहले ग्राउंड फ्लोर, फिर फर्स्ट, सेकंड, थर्ड ऐसे बढ़ता है। तो उसको चेंज करने की, कन्वर्ट करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि बेसिक चीजों को चेंज करने का कोई दायित्व नहीं बनता है। तो चलिए चलते हैं। बोला ये आठ लोग हैं, फ्लोर संख्या एक से आठ तक है, तो पहले हम फ्लोर संख्या लिख देते हैं।
First, second, third, fourth, fifth, six, seven, eight. अब आपको बोल दिया गया है एक फ्लोर है, उनकी संख्या भी आपको लिखवा दी गई है एक से लेकर आठ तक। अब देखिए लिखा हुआ है, लेकिन जरूरी नहीं इसी क्रम में उनमें से प्रत्येक के पास एक वस्तु है। अब वस्तुओं के नाम यहां पर आप आसानी से पढ़ सकते हैं। फिर लिखा गया not in same order, लेकिन वो इसी क्रम में नहीं है। वह जो सबसे ऊपरी तल पर है जी का पड़ोसी है और उसके पास गुड़िया है। देखिए जब भी स्टेटमेंट को पढ़े तो ध्यान रखें किस तरीके से उसको पढ़ना है, कंप्लीट इंफॉर्मेशन पढ़े। देखिए जब यहां से स्टेटमेंट स्टार्ट हुई तो यहां से यहां तक पढ़ने का मतलब है आपने इंफॉर्मेशन को इनकम्प्लीट पढ़ा है। तो पहले स्ट्रेटजी बनाइएगा, इस स्टेटमेंट को कंप्लीट पढ़े जहां से वो स्टार्ट होकर खत्म होती है। वह जो सबसे ऊपरी तल पर है जी का पड़ोसी है, इसका मतलब सबसे ऊपर जी नहीं है, सबसे ऊपर वाले मेंबर के जस्ट नीचे जी है। इसका मतलब यहां पर पता लगा जी का तल है सात, ये आप बता सकते हैं आसानी से। अब लिखा है और बात हो रही है उस मेंबर की जो सबसे ऊपर के तल पर है और उसके पास गुड़िया है। इसका मतलब सर ध्यान ये रखना है गुड़िया किसके पास है। बहुत से स्टूडेंट को डाउट इस टाइम ये होगा कि गुड़िया जी के रेफरेंस में बात हो रही है, लेकिन आपको बता दें सर बात जी की नहीं हो रही है, बात उस मेंबर की हो रही है जो सबसे ऊपर के तल पर रहता है, उसके पास गुड़िया है। चलिए हमें सबसे ऊपर वाले मेंबर के पास क्या है ये पता लग गया है और सेवंथ तल पर कौन रहता है ये पता लग गया है। अगली स्टेटमेंट के पास चलते हैं, वो हमें क्या इंफॉर्मेशन देना चाहती है सर, पढ़ सकते हैं। आई के पास साइकिल और बल्ला नहीं है। नेगेटिव स्टेटमेंट है कि आई के पास ना तो साइकिल है ना ही बल्ला है। हमने यहां पर स्टोर कर लिया इंफॉर्मेशन को कि आई के पास ना तो बल्ला है और ना ही साइकिल है। ये इंफॉर्मेशन स्टोर करी कि ना तो आई के पास साइकिल है ना ही बल्ला है। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन के पास चले तो लिखा है बी तीसरी मंजिल पर है और उसके पास रंग बॉक्स है। सिंपल इंफॉर्मेशन है, आसानी से आप इंप्लीमेंट कर सकते हैं कि बी थर्ड तल पर है और उसके पास रंग बॉक्स है, तो ये भी हमने लिख लिया कि रंग बॉक्स है, हम नाम को शॉर्टकट में लिख रहे हैं। चलिए अगले स्टेटमेंट के पास चलते हैं, देखते हैं क्या बताना चाह रहा है वो। वह एक जो सबसे नीचे वाले तल पर है आई का पड़ोसी है, लेकिन उसके पास लट्टू नहीं है। देखिए वह एक जो सबसे नीचे वाले तल पर है, मतलब ये मेंबर वो पड़ोसी है आई का, इसका मतलब आई का तल होगा सेकंड, और लिखा हुआ है लेकिन उसके पास लट्टू नहीं है, तो सर बात हो रही है जो सबसे नीचे वाले तल पर है उसके पास लट्टू नहीं होना चाहिए, नेगेटिव इंफॉर्मेशन है, ये भी हमने मेंशन कर लिया। आप देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है सबसे नीचे वाले तल के जो पास में है वो, वो आई है और उसके पास लट्टू नहीं है, तो जो भी मेंबर यहां होगा उसके पास लट्टू नहीं होना चाहिए। चलिए अगले कदम की ओर चलते हैं।
अगला स्टेटमेंट आपको बोलना चाह रहा है डी के पास जादू की कलम है, मतलब डी जादू की कलम से रिलेट करता है तथा एफ और वी के बीच में रहता है। अब एफ ऊपर होगा या नीचे होगा ये मेंशन नहीं है, लेकिन यहां ध्यान देने वाला क्रूशियल पॉइंट ये है डी, एफ और वी तीनों मेंबर साथ में ही होने चाहिए। तो हमें तीन स्पेस चाहिए, तीन तल चाहिए, तीन फ्लोर चाहिए जो साथ में होने चाहिए। तो देखते हैं कौन से तीन तल साथ में आ रहे हैं। आप देखिए स्टार्टिंग से अगर हम बात करें तो यहां पर तीन फ्लोर एक साथ खाली नहीं है। फ्लोर नंबर फोर, फाइव और सिक्स, इसका मतलब तीन कॉन्जिक्यूटिव फ्लोर हैं जहां पर मिड वाले फ्लोर में डी आएगा। अब डी से ऊपर या तो एफ होगा या वी होगा, फिक्स नहीं है। फोर्थ फ्लोर पर एफ होगा या वी होगा, वो भी फिक्स नहीं है। लेकिन डी के पास जादू की कलम है, ये आपकी बात फिक्स है, जैसा कि आप यहां देख सकते हैं जादू की कलम। तो हमने डी के लिए सिर्फ जादू लिखा। अब देखिए अगली कथन के पास चलते हैं कि वो हमें क्या बताना चाह रहा है। लिखा है आर आठवें तल पर नहीं है। अब आर आठवें तल पर नहीं है तो सर आसानी से आप देख सकते हैं बाकी सारे के सारे तल गिर चुके हैं। इसका मतलब आर अगर सबसे ऊपर के तल पर नहीं होगा तो आर सबसे नीचे के तल पर होगा। चलिए अगले कथन की ओर चलते हैं। जो बल्ला और गेंद रखते हैं उनके बीच में तीन व्यक्ति हैं। सर यहां ध्यान देने वाली बात यह है, हर एक फ्लोर पर एक मेंबर रहता है, तो तीन फ्लोर का रेफरेंस होना चाहिए गेंद और बल्ले के बीच में। अब देखिए अगर यहां पर आपने गेंद रखा तो वन टू थ्री के बाद बल्ला नहीं आएगा, या फिर ऑल्टरनेटिव चेंज करें तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर आई के पास गेंद या बल्ला रखिए तो वन टू थ्री के बाद गेंद और बल्ला आ जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो कोई और जगह ऐसी नहीं है जहां पर ये डिफरेंस आ रहा हो। इसका मतलब आई या तो गेंद होगा, गेंद उसके पास होगी या फिर बल्ला उसके पास होगा। अब एक इंफॉर्मेशन दी गई थी आपको कि आई के पास बल्ला नहीं होना चाहिए। अब यहां से क्या पता निकला, यहां से हम ड्राइव कर सकते हैं अगर आई के पास बल्ला नहीं है तो सर I के पास होगा गेंद, अगर आई के पास गेंद है तो सर वन टू थ्री तीन व्यक्तियों का गैप हुआ और यहां जो भी मेंबर होगा उसके पास होगा बल्ला। अब देखिए आपका चार्ट कंप्लीट होने ही जा रहा है। अभी एक और स्टेटमेंट और आपके पास है, उसके पास भी चलते हैं। वी के पास साइकिल है। अब वी के पास साइकिल है और वी के पास पोजीशन इस टाइम दो नजर आ रही है, एफ और वी। यहां आप देख सकते हैं बोला गया है वी के पास साइकिल है तो वी तो यहां नहीं आ सकता है। इसका मतलब वी का फ्लोर होगा आपका फ्लोर नंबर चार और वी के पास यहां पर हमने लिख दिया साइकिल है। अब देखिए जैसे वी यहां पर हो गया है फिक्स, तो यहां पर छठा फ्लोर किसको अलॉट कर देंगे सर, छठा फ्लोर अलॉट कर देंगे हम एफ को, जैसा कि आप यहां देख सकते हैं। अब यहां इंफॉर्मेशन सारी कंप्लीट हो गई है। अब दिमाग लगाकर इसको कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं। देखिए One two three four five six seven, आठ फ्लोर थे, आठ में से सात अगर बढ़ चुके हैं तो एक ही फ्लोर बचा है। जो भी यहां पर रहेगा, जिसका भी नाम बचा होगा उसको यहां आसानी से लिख लेंगे। देखिए D B I G B F R और एल। अब देखिए D B I G F R B हो चुके हैं, केवल एक ही मेंबर बचा है एल। तो आप देख सकते हैं एल का तल, अभी तक एल कहीं पर भी नहीं आया। कौन सा तल होगा? एल का तल होगा आठवां। अब देखिए गुड़िया, बल्ला, जादू, साइकिल, यहां पर रंग, यहां पर गेंद। अब यहां पर लट्टू नहीं होना चाहिए। अगर लट्टू यहां नहीं होगा तो लट्टू के लिए एक ही फ्लोर बचेगा, फ्लोर नंबर सेवन। यहां पर लट्टू हो गया है और जो भी आपका बचा हुआ नाम है वो यहां आ जाएगा। देख लेते हैं वो भी कौन सा है, जिससे आपके लिए कोई भी डाउट ना रहे। देखिए साइकिल हो चुका है, गुड़िया, लट्टू, बल्ला, गेंद, रंग बॉक्स। देख लेते हैं रंग बॉक्स हुआ कि नहीं, हाँ हो गया रंग बॉक्स भी। जादू की कलम ये भी हो चुका है। रिमोट कार रह गया है तो रिमोट कार आएगा आपका फर्स्ट फ्लोर पे। और इस तरीके से आपकी ये फ्लोर बेस्ड पजल कंप्लीट होती है। यहां पर ध्यान देने वाला पॉइंट क्या है, हर एक इंफॉर्मेशन को ध्यान से पढ़ना है। क्वेश्चन बड़ा होगा, लेंथी होगा, तो बिल्कुल भी अपने आप को डाउट में नहीं रखना है, कॉन्फिडेंस रखना है कि आप क्वेश्चन को कर लेंगे। यही कॉन्फिडेंस आपके लिए एग्जाम में कारगर सिद्ध होगा। देखिए अगर आप डाउटेड मन से, मतलब आधे मन से क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं तो पहले से ही आप नेगेटिविटी लेकर चल रहे हैं, तो आपको नेगेटिविटी के साथ नहीं पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ना है। आपको नई नई ट्रिक्स हम सिखाते रहेंगे, हम आपके साथ हैं, बिल्कुल भी चिंता ना करें। आप हमेशा याद रखें, इंफॉर्मेशन को जब भी पढ़ना है तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन को पढ़ना है। अगर इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन को आप पढ़ते हैं तो इसी वजह से क्वेश्चन में आपका मन डाउट में रहता है और आपकी स्टेटमेंट की वजह से वो कुछ ना कुछ चीजें छूट जाती हैं और आपका क्वेश्चन पूरा नहीं बन पाता है। हर एक बात को ध्यान से पढ़िए, ध्यान से इंप्लीमेंट करिए। ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है जो एग्जाम में आपसे नहीं होगा। चलिए इसी आशा के साथ अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अब यहां देखिए जो आपने क्वेश्चन बनाया है इसके ऊपर पांच क्वेश्चन होंगे, जिनमें से हर एक क्वेश्चन को आप इस चार्ट की सहायता से आसानी से हल कर सकते हैं। सर देख लीजिए किस तरीके से हल कर सकते हैं। पहला प्रश्न देख सकते हैं आप, बी और वह व्यक्ति जो रिमोट कार रखता है उसके बीच में कितने व्यक्ति हैं। अब पहले देखिए बी कहां पर है, आप आसानी से देख सकते हैं बी का तल है थर्ड। अब बी और उसको देखिए जिसके पास रिमोट कार है, रिमोट कार वाला वो व्यक्ति है जो फर्स्ट फ्लोर पर है। इन दोनों के बीच में सर आप आसानी से बता सकते हैं कितने व्यक्ति हैं, तो सर जवाब आएगा इनके बीच में केवल एक ही व्यक्ति है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए अगला प्रश्न आपसे जानना चाह रहा है सर कि बताइए कौन सातवें तल पर रहता है। कोई भी परेशानी इसमें आपको नहीं होने वाली है, जितनी जल्दी आप पढ़ेंगे उतनी जल्दी आप टिक करके क्वेश्चन से आगे जा सकते हैं कि जी सातवें तल पर रहता है, जो दिया गया है विकल्प संख्या पांच में।
अगला प्रश्न, आर के संदर्भ में क्या सच है? क्या आर पहली मंजिल पर रहता है? देखिए आर पहली मंजिल पर रहता है, ये बात बिल्कुल सही है। अब इतने में ही अगर आप डाउटेड कंडीशन क्या आती है, ये आती है, कोशिश एग्जामिनर की ये रहती है कि वो आपको फंसा ले। अब देखिए बहुत से स्टूडेंट जल्दी से पहला ऑप्शन देखकर टिक करके भाग जाएंगे। अब जैसे ही उन्होंने ये टिक किया शायद ये गलत हो जाए। क्यों? क्योंकि यहां पर पूछा गया है आर के संदर्भ में क्या सत्य है, मतलब एक से ज्यादा इंफॉर्मेशन भी सच हो सकती है। देखते हैं क्या कोई और इंफॉर्मेशन सही है। आर सम संख्यात्मक तल पर रहता है, ऐसा कुछ इंफॉर्मेशन नहीं है क्योंकि आर विषम संख्या पर रहता है। आर तीसरे तल पर रहता है, गलत। आर के पास रिमोट कार है, तो आप देख सकते हैं बिल्कुल सही, आर के पास रिमोट कार भी है और आर पहली मंजिल पर रहता है जिसकी हम बात कर रहे थे। तो ऐसे पॉइंट से बचना है आपको, बिल्कुल नहीं फंसना एग्जामिनर के जाल में। आपका आंसर होना चाहिए पहला और चौथा दोनों ही सही हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न, कौन छठी मंजिल पर रहता है और उसके पास कौन सी वस्तु है? अब देखिए इसमें कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए, आप बता सकते हैं छठी मंजिल पर एफ रहता है और उसके पास बल्ला है। अब यहां पर दिया गया है विकल्प संख्या तीन में। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। बी का पड़ोसी कौन है? इसमें एक मेंबर का नाम भी वो दे सकता है और दोनों के भी दे सकता है, या फिर उनके पास कौन सी वस्तु है ये भी आपको दिया जा सकता है। आई और वह जिसके पास साइकिल है, देखते हैं क्या बी का पड़ोसी आई और वह मेंबर है जिसके पास साइकिल है, बिल्कुल सही। दूसरा चेक करें एफ और एफ नहीं होना चाहिए क्योंकि यहां पर एफ का नाम नहीं है। वी, यहां पर वी है लेकिन वी और जिसके पास बल्ला है बल्ला नहीं, वी और वह व्यक्ति जिसके पास गेंद है ये होता तो तीसरा विकल्प भी सही होता। वह व्यक्ति जिनके पास गुड़िया और जादू की कलम, गलत। इसका मतलब यहां पर केवल एक ही विकल्प सही है जो है विकल्प संख्या फर्स्ट। याद रखिएगा आजकल के एग्जिस्टिंग सिनेरियो में एक एक छोटे छोटे पॉइंट को ध्यान रखना होगा आपको, क्योंकि अगर एक भी क्वेश्चन आपको आता हुआ गलत हुआ तो आपकी नेगेटिव मार्किंग की वजह से आप शायद एग्जाम के इस कंपटीशन से बाहर हो सकते हैं। तो छोटी छोटी चीजों पर जरूर प्रकाश डालिएगा, बिल्कुल भी डाउट में नहीं रहिएगा। चलिए आज की अपने दूसरे प्रश्न की ओर चलते हैं। आठ मित्र, आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन। इस बार जो कॉम्प्लिकेटेड किया गया है वो इस वजह से किया गया है, सभी के नाम देखिए एक ही तरीके से हैं, राजेश, राकेश, राजू, राम। मतलब कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन को करने की कोशिश की गई है। बोले कि आठ व्यक्ति हैं, वृत्त के चारों ओर केंद्र की तरफ मुंह करके बैठे हैं। अब देखिए आठ व्यक्ति हैं, अगर सभी का मुख केंद्र की तरफ है तो क्या ध्यान देना होगा, कभी भी दाएं बोला जाएगा तो आपको एंटी क्लॉक चलना पड़ेगा, कभी भी बाएं बोला जाएगा तो आपको क्लॉकवाइज चलना पड़ेगा। मतलब जब भी राइट बोलेगा तो आपको एंटी क्लॉक, जब भी लेफ्ट बोलेगा तो आपको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करना होगा। अब देखिए क्वेश्चन को डाउट में मत रखिएगा, आपको एक और चीज यहां पर इंक्लूड की गई है। बोला गया है ये जो मेंबर्स हैं अलग अलग टूथपेस्ट उत्पाद पसंद करते हैं, उनके नाम आपको दिए गए। मतलब सर्किल में इनको अरेंज करना है, कौन सा टूथपेस्ट पसंद करते हैं वो भी आपको मैनेज करना पड़ेगा, कंफ्यूज नहीं होइएगा। एक अच्छी पॉइंट जो हमारे फायदे में जाएगी वो ये जाएगी, हर एक पॉइंट को अलग अलग सीक्वेंस वाइज शो किया गया है। मतलब आप एक बारी में एक पॉइंट को पकड़िए, उसको इंप्लीमेंट करिए, इस तरीके से आप आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर ले जाएंगे। याद रखिएगा, जब भी कोई पॉइंट पढ़ते हुए जाएं आप तो कंप्लीट पॉइंट को रीड करिएगा, फिर उसको इंप्लीमेंट करिएगा। चलिए पहले पॉइंट की तरफ चलते हैं। लिखा हुआ है राहुल राम के बाएं दूसरा और रजनी के दाएं तीसरा बैठा है। अभी पॉइंट खत्म नहीं हुआ है, लिखा है राहुल राम के बाएं दूसरा, रजनी के दाएं तीसरा है और राम को पेप्सोडेंट पसंद है। अब देखिए इसको इंप्लीमेंट किया, राहुल राम के बाएं दूसरा, अब राम का बायां मतलब लेफ्ट फर्स्ट सेकंड, और यही राहुल थर्ड दाएं है तीसरा किसके बताया गया है रजनी के। अब देखिए रजनी के दाएं तीसरा राहुल है और यही राहुल राम के बाएं दूसरा। राम को क्या पसंद है ये भी हमें बताया गया था कि राम को पेप्सोडेंट पसंद है, ये हमने शॉर्ट फॉर्म में इसको लिख लिया। आगे चले सेकंड स्टेटमेंट में, फर्स्ट वाली कंप्लीट हो गई है। सेकंड में है रमेश राम और राहुल का पड़ोसी नहीं है और रमेश कॉलगेट और नीम पसंद नहीं करता है। अब देखिए रमेश को कॉलगेट और नीम नहीं पसंद है, पहले उसको साइड में लिख लिया कि जहां पर भी रमेश होगा वहां कॉलगेट और नीम नहीं होना चाहिए, नेगेटिव है। अब बोला गया था कि रमेश राहुल का और राम का पड़ोसी नहीं है। अब जो यहां पर सॉल्व करने के लिए पॉइंट है वो ये है कि रमेश के लिए अगर वो राहुल और राम का पड़ोसी नहीं है, कितनी पोजीशन वेकेंट है सर? केवल दो पोजीशन वेकेंट है, एक रजनी के तुरंत दाएं, एक रजनी के तुरंत बाएं। तो हमें दोनों ही पॉइंट को साथ में लेकर चलना होगा। देखिए कितनी आसानी से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। रजनी के बाएं में आना चाहिए जो नाम था यहां पर रमेश, या फिर रजनी के तुरंत दाएं में आना चाहिए रमेश, और बाकी का चार्ट वैसे ही रहने वाला है। यहां रजनी, यहां राहुल और यहां पर राम, और राम को सर पसंद है पेप्सोडेंट। अब देखिए हमारी जो प्रॉब्लम थी, एग्जामिनर ने हमें प्रॉब्लम में घुसाया, प्रॉब्लम में डाला, और हमने उसको कैसे सॉल्व किया, हमने उसको कैसे टैकल किया, हमने उसकी प्रॉब्लम को तोड़ दिया, ब्रेक कर दिया। आपके पास जो भी प्रॉब्लम आए उसको ब्रेक कर लीजिए, आप क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर लेंगे। याद रहे कोई भी प्रॉब्लम आए उसको ब्रेक कर लीजिए, आपका क्वेश्चन आसानी से सॉल्व होता हुआ चला जाएगा। देखिए पहला पॉइंट सॉल्व हो गया, दूसरा पॉइंट सॉल्व हुआ, तीसरे पे गए, राखी रजनी की पड़ोसी है जो ग्लिस्टर पसंद करती है। सर बात हो रही है ये जो किसके लिए आया है, आया है रजनी के लिए, कि राखी रजनी की पड़ोसी है और राखी को रजनी को ग्लिस्टर पसंद है, हमने ग्लिस्टर लिख लिया। अब देखिए रजनी को ग्लिस्टर पसंद है, ये आसानी से आप लिख लेंगे, और रजनी की पड़ोसी है राखी, ये भी आप आसानी से लिख लेंगे, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अगले स्टेटमेंट पर चले तो अब तीन ही स्टेटमेंट रह गए हैं।
राकेश और राजू एक दूसरे के सामने हैं और राकेश को डाबर पसंद है, राजू को नीम पसंद है, क्योंकि लिखा हुआ था क्रमशः। याद रहे राकेश और राजू आमने सामने हैं, पहले उन्हीं को देख लेते हैं। देखिए राकेश और राजू के लिए अभी हमारे पास आमने सामने केवल दो ही चेयर वेकेंट है, ये वाली, या तो यहां राकेश होगा या फिर यहां पर राजू होगा। इसके विपरीत या तो राजू होगा या फिर राकेश होगा। अब इसी तरीके से इस वाले चार्ट में आप देख सकते हैं फिर से वही पोजीशन वेकेंट है, राजू या फिर राकेश, इसी तरीके से राजू या फिर राकेश। आपके दोनों ही चार्ट चल साथ में चल रहे हैं और अभी तक एग्जामिनर आपको नहीं बताना चाहता कौन सा चार्ट सही है, मतलब आपको कॉम्प्लिकेशन में डाला जा रहा है, कॉम्प्लिकेटेड किया जा रहा है क्वेश्चन को, जिससे कि आप डर कर क्वेश्चन को स्किप करके आगे भाग जाए, क्योंकि टिक टिक करते हुए घड़ी आपको क्वेश्चन पे ध्यान केंद्रित नहीं करने देती है। यहीं पर आपको कॉन्फिडेंट रहना है कि आप क्वेश्चन कर ले जाएंगे। देखिए अगला स्टेटमेंट है राजू राजेश के दाएं दूसरा है। अब राजू राजेश, देखिए ध्यान दे पॉइंट में नाम कंफ्यूजिंग है, यहां राकेश था, इस बार है राजेश, तो बिल्कुल डाउट में ना रहे। राजू राजेश के दाएं दूसरा है, राजेश अभी तक कहीं पर अवेलेबल नहीं है, राजू के लिए दो ही चेयर अवेलेबल है, या तो रजनी के सेकंड दाएं दूसरा होना था, पर यहां रजनी के नहीं राजेश के दाएं दूसरा है। राजेश यहां नहीं आ सकता तो राजेश केवल एक ही जगह आ सकता है। राजेश के दाएं दूसरे पर राजू आएगा तो राकेश यहां नहीं आएगा। अगर राकेश यहां नहीं आएगा तो राकेश आएगा इस प्लेस पे। ऐसे ही आपके दूसरे क्वेश्चन में राजू राजेश के दाएं दूसरा है, हमने मेंशन किया। अगर राजू यहां पर आएगा तो राकेश आपका इस जगह आएगा। आपने अंतिम अब लिखा हुआ है राजेश क्लोजअप पसंद करता है। अब देखिए राजेश को क्लोजअप पसंद है, ये भी हमने लिख लिया। यहां पर भी हमें लिखना पड़ेगा कि राजू को क्लोजअप पसंद है। देखिए किस जगह, राजेश को क्लोजअप पसंद है। अब देखिए पहली स्टेटमेंट थी आपके पास राहुल राम के बाद दूसरा, रजनी के बाद तीसरा, और राम को पेप्सोडेंट पसंद है, आपने इंप्लीमेंट कर दिया। रमेश राम और राहुल का पड़ोसी है, रमेश कॉलगेट और नीम नहीं पसंद करता है, ये हमने स्टोर कर लिया था। अब देखिए राखी रजनी की पड़ोसी है, ग्लिस्टर पसंद करती है। अब राखी रजनी की पड़ोसी थी और ग्लिस्टर पसंद करती थी, ये भी हमने मेंशन कर दिया। राकेश राजू एक दूसरे के आमने सामने है, डाबर और नीम पसंद करते हैं, तो आसानी से आप लिख सकते हैं कि कौन से वाले को डाबर पसंद है, राकेश को। हमने राकेश के सामने लिख दिया डाबर और इसके अपोजिट वाले के सामने लिख दिया नीम। इसी तरीके से यहां पर भी डाबर और नीम। यहां देखने वाला पॉइंट ये है, क्वेश्चन आगे बढ़ता जा रहा है, अंतिम स्टेटमेंट तक चला गया है, लेकिन अभी भी क्लैरिफाई नहीं किया गया है कि कौन सा चार्ट सही है। देखिए राजू राजेश के लिए दूसरा है, जो क्लोजअप पसंद करता है ये भी आपको बता दिया गया। और अंतिम कथन के ऊपर अगर हम चलेंगे तो लिखा है राखी राकेश की पड़ोसी है जो और मिसवाक पसंद करती है। मतलब किसको मिसवाक पसंद है? राखी को। किसकी पड़ोसी है राखी? लिखा हुआ है राकेश की। अब देखिए राखी के पड़ोस में ना तो इधर राकेश है ना ही इधर राकेश है। इसका मतलब आपका ये जो पहला वाला चार्ट है वो पूरी तरीके से गलत है, आपका दूसरा चार्ट बिल्कुल सही है। लिखा है राखी राकेश की पड़ोसी है, तो देख सकते हैं राखी राकेश की पड़ोसी है और मिसवाक पसंद करती है, मतलब राखी को क्या कौन सा टूथपेस्ट पसंद है? मिसवाक टूथपेस्ट पसंद है। अब आपका चार्ट कंप्लीट हो गया है। कैसे? देखिए राहुल, राजेश, राम, राजू, रमेश, रजनी, राखी, राकेश, सभी मेंबर बन गए हैं। अब उनके टूथपेस्ट की बात करें तो क्लोजअप, पेप्सोडेंट, नीम। अब रमेश के बारे में कोलगेट और नीम, देखिए नीम तो हो चुका है, कोलगेट पसंद नहीं करता है, तो कोलगेट कौन पसंद करेगा? केवल एक ही मेंबर बचा राहुल, कि राहुल को कोलगेट पसंद है, और रमेश जो बच गया है उसको बचा हुआ टूथपेस्ट पसंद होगा, जो कौन सा बच गया है देख लेते हैं। कोलगेट हो गया है, पेप्सोडेंट हो चुका है, डाबर भी हो चुका है, क्लोजअप भी हो चुका है, नीम भी हो चुका है, लेकिन ये सिबाका अभी तक नहीं हुआ है, आप देख सकते हैं। तो रमेश को पसंद है सर सिबाका। इस तरीके से आपका ये चार्ट खत्म होता है। अब इसके बेस पर जितने भी क्वेश्चन है आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए क्या क्या क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। राकेश और राजेश के बीच में कौन है? अब देखिए राकेश आपका ये रहा और राजेश आपका ये रहा, इनके बीच में एक ही व्यक्ति है राहुल, जो दिया गया है विकल्प संख्या तीन में। अगले प्रश्न की तरफ चलें तो राजू के दाएं तीसरा कौन है? तो राजू के दाएं मतलब एंटी क्लॉक चलना पड़ेगा, तीसरा है सर राखी, जो दिया गया है विकल्प संख्या फर्स्ट में। अब देखिए राकेश के बाएं तीसरा कौन है? राकेश के बाएं तीसरा है रमेश, फिर से विकल्प संख्या चार में मौजूद है। आप आसानी से विकल्प क्वेश्चन का आंसर ढूंढ सकते हैं। देखिए कॉम्प्लिकेटेड किया जाता है क्वेश्चंस में, जो स्टार्टिंग वाला पैरा था, और जब क्वेश्चन में आपने इतनी मेहनत कर ली तो वो आपको ज्यादा परेशान नहीं करेगा। इस तरीके से बाकी का क्वेश्चन भी शायद आप आसानी से सॉल्व कर लेंगे कि राम के सामने कौन बैठा है, तो सर राम के सामने बैठी है राखी, फिर से विकल्प संख्या दो में। और आज का अंतिम प्रश्न, यदि रजनी और राजेश की स्थिति आपस में बदल दी जाए, देखिए कंडीशन में इस क्वेश्चन डाल दिया कि रजनी और राजेश को आपस में बदल दे, मतलब रजनी की जगह राजेश पहुंच जाए और रजनी आ जाए राजेश की जगह। तो बोला गया है राहुल के एकदम दाएं कौन बैठेगा, तो सर राहुल के एकदम दाएं राजेश नहीं, इसके ऑपोजिट वाली बैठेगी रजनी, क्योंकि रजनी और राजेश का स्थान आपस में बदल देना है। तो आपके इस प्रश्न का आंसर है सर रजनी, जो दिया गया विकल्प संख्या पांच में। इसी तरीके से आज के इस DISCUSSION को यहीं पर पूर्ण विराम लगाते हैं और इसको खत्म करते हैं। देखिए आज का DISCUSSION था, हमने फ्लोर वाला क्वेश्चन आपको समझाया जो आप डिमांड कर रहे थे, हमने एक सेटिंग और पजल कॉम्बिनेशन से आपको क्वेश्चन समझाने की कोशिश करी। उम्मीद है आपको DISCUSSION पसंद आया होगा। अगर आपकी डिमांड के अनुसार वीडियोस बनाए जा रहे हैं तो आपका भी कर्तव्य बनता है कि आप भी उनको सीखें, उनको इंप्लीमेंट करें और एग्जाम में अच्छे नंबर लाकर हमारा और अपने साथ साथ हमारे साथ साथ अपने घर वालों का नाम रोशन करें। देखिए फिर से लास्ट में हम एक ही चीज एडवाइस करेंगे आपको, अभी तक अगर आपने YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है जरूर YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यही एकमात्र ऐसा साधन है जो आज दिन प्रतिदिन आपके लिए मेहनत कर रहा है, आपके लिए नई नई ट्रिक्स बना रहा है और उद्देश्य सर केवल एकमात्र इतना है, आपकी सफलता, क्योंकि आपकी सफलता ही हमारी नजरों में हमारी सफलता है। इसी कदम के साथ आज विदा लेते हैं। उम्मीद है DISCUSSION आपको पसंद आया होगा। अगर आपको DISCUSSION पसंद आए तो जरूर अपने कमेंट्स हमें जरूर दें, जिससे कि हम आगे मोटिवेशन का हमारे लिए काम करें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।